नमस्कार, सत श्री अकाल। वैसे Dhayee kilo ka haath नजर नहीं आ रहा, बहुत दिनों से इंतजार में बैठा हूं मैं। मैं तो वही छोटा सा पांच फुट छह इंच रॉबिन हुड AaM Press वाला। क्या आप दर्शक भी सोच रहे हैं कि Dhayee kilo ka haath कहां गया? इलेक्शन के टाइम में तो बहुत हाथ हाथ रैलियां बहुत हुई थी, लेकिन ये Dhayee kilo ka haath अब नजर नहीं आ रहा है। AaM Press हर किसान का शांतिपूर्वक आंदोलन करने का समर्थन करती है। AaM Press supports the right of all farmers to protest peacefully. साथ साथ video शेयर करते जाना, शर्माना मत आज। अगर आज शर्मा गए ना तो कल को खाने को ना मिलेगा, क्योंकि किसान तो अब खेतों में नहीं है। एक बहुत बड़े अंधभक्त आते हैं और कहते हैं सर मैं आपको बहुत देर से फॉलो कर रहा हूं, आप इस मामले में गलत बोल रहे हैं, आपने क्या फार्म बिल पढ़े हैं, ये है वो है, फलाना है ढिमकाना है, घंटा है, गोबर है, नाली की गैस है। तो मैंने कहा भाई तू इतना हाइपर काय हो रहा है, तैने जो कहना है ना फार्म बिल के बारे में कह ले, लेकिन मेरा एक सवाल का जवाब दे दे कि किसान ने ऐसा क्या गुनाह कर दिया था कि नवंबर की ठंड में सरकार को बीच रात में आंसू गैस के गोले फूकने पड़ गए अपने खुद के देश के किसान के ऊपर। यह समझा दे तू मुझे। खड्डे खोदने थे, कहते हैं पीसफुल प्रोटेस्ट तो ओ गोबर गैस कहती है पीसफुल प्रोटेस्ट तो हर एक का हक बनता है। अरे पीसफुल प्रोटेस्ट हक बनता है तो अगर देश की राजधानी तक जाना है तो क्या रास्ते में, तो क्या रास्ते में खड्डे खोद दिए जाएंगे किसान के ना पहुंचने के लिए? फिर सरकार कहती है किसान का अब राइट है, किसान कहीं पर भी जाके अपना माल बेच सकता है, लेकिन किसान अगर फार्मर बिल के आंदोलन के लिए, शांतिपूर्वक आंदोलन के लिए अगर नेशनल कैपिटल भारत की राजधानी दिल्ली में जाना चाहे तो उसके आगे खड्डे खोद दिए जाएंगे। कल को जब माल बेचने जाएंगे तो क्या वो उड़न तश्तरी में आठ आठ हजार करोड़ के हेलीकॉप्टर भेजेंगे किसान का माल लेके जाने के लिए? ये बता दे भाई मुझे अंध, अंधभक्त। किसान को परेशान नहीं देख सकता मैं। मैं ये नहीं कहता फार्म बिल ठीक या फार्म बिल गलत, लेकिन अगर मैं किसान नहीं हूं, आप किसान शायद हो या ना हो, साथ साथ video शेयर करते चलना ये वाला। आज किसान का साथ ना दोगे ना तो कल को यह मत कहना कि खाने के लाले पड़ गए। Thank you Tarandeep Singh ji.
Dhayee kilo ka haath तो ऐसा गायब हुआ है पूरे सीन में से, जैसे पता नहीं अब मैं क्या बोलूं यार। जब इलेक्शन आते हैं तब तो रैलियां बड़ी बड़ी की जाती हैं ढाई किलो सर, फिर आ जाते हैं यहां दो दो पैसे के गोबर गोबर भक्त आ जाते हैं, फिर कहते हैं farmers have a right to protest, लेकिन दिल्ली जाने का हक नहीं है। किसने कहा? देश का किसान क्या आप देश का दुश्मन बन गया है कि उसके सामने खड्डे खोद दिए जाएंगे? देश का किसान क्या अब देश का दुश्मन बन गया है कि उसको बीच रात में टीयर गैस फेंकी जाएगी? मुझे अभी भी I can not get over that scene. एक सरदार जी काली उन्होंने टॉप पहनी है, ट्रैक पैंट पहनी है, ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਟਕਾ ਪਾਇਆ, ਕਾਲੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਕੈਨਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਠਾ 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 ਕੈਨਨ ਵੱਜ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਖੜਿਆ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਅਤ, ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨੀਅਤ। ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ 2.5 ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੱਥ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ 2500 ਕਿਲੋ ਦਾ ਜਿਗਰਾ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ 2.5 ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿਤੇ ਵੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ है? अब तो हरियाणा के किसान भी जुड़ गए हैं। खट्टर साहब कहते हैं नहीं नहीं, ये हमारे किसान नहीं है, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड एंड इंसाइटेड किसान है पंजाब से। पर किसानों ने तो अपने आधार कार्ड भी दिखा दिए कि खट्टर साहब हम सोनीपत से हैं और सोनीपत हरियाणा में आता है, हम सिरसा से हैं और सिरसा भी हरियाणा में ही आता है, हम रोहतक से हैं और रोहतक भी हरियाणा में ही आता है। ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੈ आज चरणजीत घुम्मन पाजी, मेरे ਅੰਦਰੋਂ आवाज निकल रही है। उत्तराखंड के भी किसान आ रहे हैं, राजस्थान से भी आ रहे हैं, मध्य प्रदेश का भी नाम आना शुरू हो गया बीच में। मध्य प्रदेश तो भाजपा रूल्ड स्टेट है ना जी। खट्टर साहब, खट्टर साहब मैं नहीं जानता आपकी छाती कितनी बड़ी है जी और आपकी ज्योग्राफी की नॉलेज इंटायर ज्योग्राफी की है या इंटायर पॉलिटिकल साइंस की है उनकी तरह। लेकिन खट्टर साहब, किसान किसान होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कौन से राज्य से आ रहा है। क्योंकि जब आप दाल लेने जाते ना तो उसके ऊपर आप ये नहीं देखते ये वाली दाल पंजाब के किसान ने उगाई है, हरियाणा के किसान ने उगाई है, महाराष्ट्र के किस-, किसान ने उगाई है या उत्तराखंड के किसान ने उगाई है। उत्तर प्रदेश के भी किसान पहुंच रहे हैं दिल्ली अब। And farmers have a right to protest peacefully. मैंने वो वीडियो क्लिपिंग्स भी देखी हैं जहां लंगर लगे हुए हैं सड़कों के ऊपर और किसान उन्हीं पुलिस वालों को खाना खिला रहे हैं जिनकी लाठियां उन्होंने खाई हैं, जिनकी वाटर कैनन्स उन्होंने सही है। माफ करना अगर आज मेरी आवाज थोड़ी ऊंची हो, कुछ लोग मुझे जज्बाती कहते हैं और मैं कहता हूं शुक्र है मेरे में जज्बात और मेरा जमीर अभी जिंदा तो है।
ਕਦੇ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਮੇਰਾ ਜਜ਼- ਅ, ਮੇਰਾ ਜ਼ਮੀਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਗੁੱਡੂ ਭਾਜੀ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ। ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖੱਡੇ ਖੋਦ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸਾਨ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮਾਲ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅ, ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਵੇਚਣ ਜਾਓਗੇ? ਟਰੈਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਕਿਸਾਨ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਖੱਡੇ ਖੋਦ ਦਿਏ ਖੋਦ ਦਿਏ ਜਾਏਂਗੇ। ਸਵਾਲ ਕੜਵੇ ਹੈ, ਸਵਾਲ ਕੜਵੇ ਹੈ ਮਾਨਿਕ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਭਾਜੀ, ਸਵਾਲ ਕੜਵੇ ਨੇ। ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਪਰ ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਹੁਣ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਉੱਤਰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਗੋਬਰ ਗੈਸ ਦੇ ਨਾਲੀ ਦੇ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਹੌਲ ਪੈਣ ਲੱਗੇ ਆ ਹੁਣ, ਤੇ ਪੈਣ ਫਿਰ, ਪੈਣ ਫਿਰ। You cannot be blind to what the farmer is facing. आप आंखें बंद करके नहीं देख सकते, नहीं रह सकते आप। क्योंकि जब किसान मेहनत करता ना सुबह चार बजे, तब तुम अंधभक्त गोबर खा के ना दो दो पैसे की रात को खराटे मार रहा होता है। जब किसान अपने खेतों में मेहनत कर रहा होता है, ये क्या जानेंगे मेहनत क्या होती है, खून क्या होता है, पसीना क्या होता है। वैसे Dhayee kilo ka haath मिला किसी को? जरा video शेयर कर देंगे वीर जी। हरियाणा के किसान, पंजाब के किसान, महाराष्ट्र के किसान, तमिलनाडु के किसान, आप जहां पर भी रहते हैं, चाहे आप किसान हैं या नहीं हैं, मैं बहुत दिनों से ढाई किलो के हाथ का कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई वक्तव्य, कोई तो कुछ तो ढूंढ रहा हूं। किसी को मिल जाए तो Dhayee kilo ka haath जी उनको भेज देना ji video शेयर करके, जरा भारत की जनता को, पंजाब के किसानों को, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों को और पूरे देश को पता लगे कि ढाई किलो के हाथ का क्या, क्या विचार है इसके ऊपर। आज अमित शाह जी जो भारत के प्रधान वो होम मिनिस्टर है, उनका भी वक्तव्य आया। The farm, we are happy to talk to the farmers, we are happy to deliberate with the farmers. तो खट्टर साहब, आपने किसानों के रास्ते में खड्डे क्यों खोदे? आज रॉबिन हुड को कहते गुस्सा चढ़ा हुआ है। एक वो मूवी आई थी ना बड़ी देर पहले, पता नहीं बीस तीस साल पहले, एल्बर्ट पिंटो को गुस्सा क्यों चढ़ता है। कूल यार, कूल, काम। ਇਹ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਾ ਲੈ, ਮੱਝਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਹੀ ਪਾਲਦੇ ਨੇ। ठंडा रह, ठंडा रह, कूल रह। आज आपको, चाहे आप एक पार्टी के सपोर्टर हैं या दूसरी पार्टी के सपोर्टर हैं, फर्क नहीं पड़ता। आज आपको किसान के साथ खड़ा होना पड़ेगा। मुझे नहीं फर्क पड़ता कि आप कश्मीर से हैं, केरल से हैं, कन्याकुमारी से हैं, मेघालय से हैं या आप राजस्थान से हैं, चाहे आप झारखंड से हैं, चाहे आप उत्तर प्रदेश से हैं, चाहे आप, अ, सिक्किम से क्यों ना हैं।
अगर किसान तकलीफ में है तो अगर आप इंसान हैं तो आपको किसान की तकलीफ महसूस होनी चाहिए। मैं नहीं जानता कि आप दिल्ली पहुंच सकते हैं किसानों की सपोर्ट करने या नहीं, वो आपका निजी डिसीजन है, पर्सनल डिसीजन है। लेकिन अगर आप ये video देख रहे हैं तो इस video को शेयर ठोक कर तो कम से कम किसान का अपना साथ दे सकते हैं। क्यों Dhayee kilo ka haath मिला? वैसे 10-15 मिनट हो गए हैं मुझे बोलते हुए। मिला अभी तक Dhayee kilo ka haath? मुझे तो नहीं मिला। वो तो बड़े बड़े पर्दों पे 70 एम एम स्क्रीन्स पे बहुत मिलता है Dhayee kilo ka haath. वो तो इलेक्शन के टाइम पे बहुत नजर आता है Dhayee kilo ka haath. लेकिन इस वक्त जब किसान परेशान है तब Dhayee kilo ka haath कहीं नजर ही नहीं आता है। ਕਾਮ ਕਾਮ ਰੋਬਿਨ ਹੁੱਡ ਕਾਮ, 5 ਫੁੱਟ 6 ਇੰਚ ਸ਼ਾਂਤੀ, ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਨਾ ਬੋਲ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਨਾਲੀ ਦੇ ਗੈਸ ਦੇ ਸੜੇ ਹੋਏ ਟਮਾਟਰ ਪਕੌ- ਸੜੇ ਹੋਏ ਸੌਰੀ ਪਕੌੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਛਵਾੜੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਦੀ ਥਾਂ 15 ਲੱਖ ਦੇ ਵਾਅਦੇ ਦੀ ਉਹ ਆਹ ਨਿਕਲਣੀ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੂਲ ਰੋਬਿਨ ਹੁੱਡ ਕੂਲ ਹੈਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਦੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਗਾਲਾਂ ਖਾਧੀਆਂ ਖਾਧੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਗਾਲਾਂ ਬਥੇਰੀਆਂ ਖਾਧੀਆਂ ਨੇ, ਫਾਰਮਰ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਦੇ video ਤੇ ਵੀ ਖਾਧੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਬੀਤ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਬੀਤ ਰਹੀ ਹੋਗੀ, ਸੋਚਿਆ ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਦੋ ਦੋ ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੋਬਰ ਇੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਛੱਡਣ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮਾਂ ਭੈਣ ਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਵੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਰਾਬਿਨ ਹੁੱਡ ਨੂੰ। बट किसान जो पैदा करता है ना, जो किसान पैदा करता है ना, वो पकौड़े सिर्फ वादे नहीं खाते, वो जुमले नहीं खाते। भक्तों को भी भूख लगती है और वो भूख अनाज से, चावल से, दाल से पूरी होती है जो किसान उगाता है। खड्डे नहीं उगाते आपके लिए, कनक वाटर कैनन्स नहीं उगाती हैं आपके लिए चावल। 1000 दर्शक देख रहे हैं इस video को इस वक्त। कितनों ने अपने जिगरा रखकर शेयर किया, जरा कोई दर्शक जरा कमेंट्स में कराए बताएगा। सतविंदर पाजी दसो जरा, इंद्रजीत सिंह जी दसो जी जरा, कितने शेयर हो गए इस video के? You don't mess with the farmer ever. Akshay Perekar ji को ये ओवर एक्टिंग लग रही है। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਕਸ਼ੇ, ਤੇਰੇ ਪਛਵਾੜੇ 'ਚ ਜਦ 15 ਲੱਖ ਦੇ ਉਹ ਪਾਦ ਨਿਕਲਣਗੇ ਨਾ ਵਾਅਦਿਆਂ ਦੇ, ਤਦ ਮੂੰਹ 'ਚ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ, ਸਿਰਫ ਵਾਅਦੇ ਹੀ ਜਾਣਗੇ, ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਓਵਰ ਐਕਟਿੰਗ ਹੈ, ਅੰਡਰ ਐਕਟਿੰਗ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ।
Thank you Bisht साहब, संतोष बिष्ट ने वीडियो शेयर किया, कहते हैं मैंने शेयर किया। रमनजीत सिंह पाजी कहते हैं मैंने शेयर किया। अब ये भक्तों को इटली का चाटू कहने के अलावा तो और कुछ सिखाया नहीं जाता आईटी सेल के मलेरिया साहब द्वारा। अरे मलेरिया साहब, आपके मुंह में भी रोटी का निवाला जाता है, ये अंधभक्तों की गोबर नहीं खाते आप भी, पर आपको मुंह पे कहने वाला शायद कोई ना हो आज तक। मैं तो हूं, मेरे दर्शक तो हैं। आम प्रेस, आपकी प्रेस, मेरी प्रेस, हमारी प्रेस ऐसे नहीं कहता ये पांच फुट छह इंच रॉबिनहुड। गुरविंदर सिंह संधू भाजी कहते हैं मैं मैं कितना शेयर जी। सतविंदर मंदरन साहब कहते ने हमने गर्मी में अपने पसीने से पसीना से बोआ है इन फसलों को वीर। समझता हूं मैं पाजी, समझता हूं मैं, बिल्कुल समझता हूं मैं, पर वो Dhayee kilo ka haath मिला किसी को अभी तक तो मुझे बता देना, मुझे तो नजर नहीं आया कहीं। सत्तर एम एम की बड़े बड़े सिनेमा घर के पर्दों पर मुझे Dhayee kilo ka haath सुनाई भी देता है, दिखाई भी देता है, लेकिन जब किसान तकलीफ में होता है तो इलेक्शन की रैलियों में भी वो हाथ दिखाई देता है। जब किसान तकलीफ में होता है तो माफ करना लेडीज एंड जेंटलमैन, भाइयों और बहनों, मित्रों, Dhayee kilo ka haath नजर आया वैसे किसी को? कहां है Dhayee kilo ka haath मित्रों? कोई फर्क नहीं पड़ता आप कौन सी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। बार बार कहता हूं मैं, मेरे से पूछ लो मैं कौन सी पार्टी को सपोर्ट करता हूं, मैं जनता को सपोर्ट करता हूं। ए, एक या दूसरी का सवाल नहीं है, यहां किसान का प्रश्न है। किसान के सामने पार्टीबाजी छोड़ दो, छोड़ दो पार्टीबाजी। मैं इस पार्टी की बैटिंग करूंगा, मैं उस पार्टी की बैटिंग करूंगा, अरे किसान की बैटिंग करो अगर करनी है तो। हाँ जी हरजीत पाजी, हरजीत पाजी कहते हैं पब्लिक फुद्दू है, हर बार भूल जाती है इलेक्शन के टाइम कौन खड़ा हुआ कौन नहीं हुआ, जनता की तकलीफों के सामने भूल जाती है पब्लिक। इलेक्शन के टाइम सारा कुछ गोलमाल हो जाता है, डीमोनेटाइजेशन की लाइनें भूल जाती है पब्लिक, जीएसटी का गोलमाल भूल जाती है पब्लिक, कोरोना में हजारों किलोमीटर दूर पैदल चलने वाली पब्लिक भूल जाती है इलेक्शन के टाइम सब कुछ। हमने भी किया शेर, कहते हैं अंजुम कमाल।
छोटे छोटे किसान। और वो मैंने एक इंटरव्यू देखा जी अभी वो एक वेबसाइट पे, कहते हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कहते जी पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने मेरा टेलीफोन कॉल नहीं उठाया। और यार ये भी कोई मतलब, is this an ego right now mister Khattar? It's not an ego issue. You stopped the farmers of Haryana and Punjab to reach Delhi. That is the real issue mister Khattar. आपने पंजाब हरियाणा के किसानों को दिल्ली पहुँचने से खड्डे खोदे उनके लिए, यह मुद्दा है। अमरिंदर सिंह जी, कैप्टन अमरिंदर ने, पंजाब के मुख्यमंत्री ने आपका टेलीफोन कॉल उठाया या नहीं उठाया, यह मुद्दा नहीं है मिस्टर खट्टर। अभी माफ करना दर्शकों, जज्बाती हूं, इंसान हूं। किसान को तकलीफ होती है ना तो मेरे सीने पे लगती है वो तकलीफ, जवान को तकलीफ होती है तो मेरे सीने पे लगती है वो तकलीफ। आप सब मिडिल क्लास के लोगों को जब मॉरेटोरियम के लिए तकलीफ हुई, मैंने ही सबसे पहले 28 मार्च को वीडियो बनाया था, खुल के बोला था और बोलता ही चला गया था, क्योंकि मैं समझता हूं कि हर मिडिल क्लास इंसान की क्या तकलीफ हो रही है। मेरे सिर पे कोई लोन्स नहीं थे, लेकिन मैंने फिर भी वीडियोस बनाए थे कि मिडिल क्लास को वेवर्स मिलने चाहिए इंटरेस्ट के। मैं किसान नहीं हूं, लेकिन मैं किसान का साथ देने में शर्माता नहीं, पीछे नहीं हटता। हाँ जी गुरविंदर सिंह संधू पाजी, नोटबंदी भी भूल जाती है सबको इलेक्शन के टाइम में। I could give a rat's ass. मैं चूहे का गधा देता हूं तुम्हारे कमेंट के ऊपर, गोबर भक्त दिशांत, जब तुम ये कहते हो सच ए नेगेटिव पर्सन। काका तेरे पिछवाड़े में से जब 15 लाख के 6 साल पुराने वादों की पाद निकलेगी ना, तब पता लगेगा तेरे को नेगेटिव कौन है और पॉजिटिव कौन है। आज अगर आपने किसान का साथ ना दिया, उसकी तकलीफ में उसके साथ ना खड़े हुए, उसकी तकलीफ ना समझी, तो आप खुद जिम्मेवार होंगे। Every farmer has the right to protest peacefully, शांतिपूर्वक तरीके से हर किसान को अपना अनहैप्पीनेस जाहिर अपना अप, अपनी अन, अन, अनहैप्पीनेस व्यक्त करने का अधिकार देता है संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन। 100 साल से एक सिस्टम चला आ रहा है, तो क्यों नहीं लिख देते इस लॉ के अंदर कि एमएसपी भी रहेगी, प्राइवेट सेक्टर भी रहेगा। कहते हैं वो मोदी जी प्राइम मिनिस्टर जी ने बोल दिया है। अरे बोल ही दिया है तो लॉ में भी लिख ही दीजिए।
बोल देना और लॉ में लिख देना, क्या कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड नहीं हो सकती? अब फार्मर बिल पास हो गया, ऑपोजिशन ने आवाज उठाई, भाजपा के ही सबसे पुराने, सबसे पुराने पॉलिटिकल संबंधी अकाली दल ने भी भाजपा का साथ छोड़ा इस मुद्दे पर। कोई पार्लियामेंट, पार्लियामेंट्री कमेटी के पास ये बिल्स नहीं भेजे गए। बस कोरोना चल रहा है, लो दबा दब चक दो फट्टे, कर दो पास बिल, लोकसभा से भी राज्यसभा से भी, ठोक दो ठोक दो, बस प्रेसिडेंट साहब से जाके साइन करवा लो। <coughs> ਲੱਡੀ ਪਾਜੀ, ਲੱਡੀ ਪੰਨੂ ਪਾਜੀ, यही होया ना। क्यों नहीं उस वक्त एक पार्लियामेंट्री कमेटी के पास भेजे गए ये बिल? ਕਿਹੜੀ ਬੁਲਟ ਟ੍ਰੇਨ ਚਲਾਣੀ ਸੀ ਇਨ ਇਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ? ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ। मुझे नहीं समझ में आता क्या आग लगी थी उस वक्त कोरोना की आड़ में। कर दो कर दो बिल पास कर दो, किसी को पता ही नहीं लगेगा। है वेरी गुड, ले लो पतासे, अब बजा लो तालियां, खा लो पतासे। फिर वो मलेरिया साहब कहेंगे कर दो कर दो, ये चैनल के कमेंट्स में मां बहन क्या गाला लिख दो रॉबिन हुड को। ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਵੱਜਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਭਗਤੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੋਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਭੂਸੇ ਭਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਪੈਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਗੋਬਰ ਨਾਲ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਦਿਲਚਸਪੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁ- ਤੁਹਾਡੇ ਦੋ ਦੋ ਪੈਸਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਸਿਖਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਇੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਲ- ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਹੀ ਆਇਆ ਆਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਨੂੰ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਵੱਜਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਜਾ ਕੇ, ਉਹ ਵੀ ਥੱਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ। ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਪਾਜੀ, ਖੱਡੇ ਖੋਦੇ ਗਏ ਸੀਗੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਅੱਗੇ, ਵਿੱਚ ਰਾਤ टीयर गैस ਦੇ ਗੋਲੇ ਬਰਸਾਏ ਗਏ ਸੀਗੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। खट्टर साहब, हर-, हरियाणा के मुख्यमंत्री जी, क्या हरियाणा उस देश का, उस प्रदेश का हिस्सा नहीं है जहां किसान पंजाब से दिल्ली के रास्ते हरियाणा क्या आया? भारत नहीं है कि आपने खड्डे खोद दिए थे? आप ही के होम मिनिस्टर अमित शाह जी का आज वक्तव्य आया है, we are farmers are welcome, we are willing to talk to them. पिछली मीटिंग में क्यों नहीं पहुंचे थे नरेंद्र सिंह तोमर जी? आप मिनिस्टर हैं एग्रीकल्चर के भारत के, पिछली मीटिंग में क्यों नहीं पहुंचे थे? आपके डेप्यूटी साहब भी नहीं पहुंचे थे, आपने तो एक सेक्रेटरी को भेज दिया था। सेक्रेटरी एक आईएएस ऑफिसर होते हैं, उनका काम लॉज बनाना नहीं होता, उनका काम लॉज को इंप्लीमेंट करना होता है। क्यों, क्या हो गया था? बहुत बिजी हो गए थे मंत्री जी पिछली मीटिंग में। अब तीन दिसंबर, तीन दिसंबर की मीटिंग कर रहे हैं।
मंत्री जी, तीन दिसंबर, एक दिसंबर भी हो सकती है, एक दिसंबर तीस नवंबर भी हो सकती है और तीस नवंबर सत्ताईस नवंबर को बीच रात में, बीच रात में अगर पार्लियामेंट जीएसटी के लॉज पास कर सकती है तो बीच रात में मंत्री जी आप किसानों की यूनियंस के लीडर्स के साथ मीटिंग भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। वैसे किसी को Dhayee kilo ka haath मिला? मैं तो बड़ी देर से ढूंढ रहा हूं। ठोकते चलो शेयर video को, फिर मत कहना रॉबिन हुड तेरा video नहीं नजर आता। पहुंचने दो घर घर में ये video, क्योंकि सवाल तो जायज है और किसान को प्रोटेस्ट करने का पीसफुली पूरा हक है। जिस तरह वो ऐसे भीख मांगने आ जाते हैं ना ये पॉलिटिशियन हमारे इलेक्शन के टाइम, वोट दे दो जी, वोट दे दो जी। किसान भीख नहीं मांग रहा, किसान अपना हक मांग रहा है और उस हक को अगर सरकार को दूर बैठ के नहीं सुनाई देता, अगर किसान दिल्ली जाके अपने हक की आवाज उठाना चाहता है वो भी शांतिपूर्वक तरीके से, तो क्या गलत है भला उसमें? आग उगल रहा है आज रॉबिन हुड, है ना? जोर से भी बोल रहा है, नॉन स्टॉप भी बोल रहा है, बिना पानी पिए भी बोल रहा है। क्यों बोल रहा है समझो, क्योंकि किसान तकलीफ में है और ये फर्क नहीं पड़ता कि वो किसान कौन से राज्य का है, उस राज्य में भाजपा की सरकार है या किसी और की सरकार है, ये फर्क नहीं पड़ता। अगर किसान टेंशन में है कि क्या होगा, तो टेंशन किसान की आप सब लोगों को भी समझनी होगी, क्योंकि जब आप अगली बार मार्केट जाएंगे ना, एक किलो वो, वो दुकानदार जी जरा एक किलो आटा देना, उस वक्त किसान याद आएगा तुम्हें। उस वक्त याद आएगा कि बीच रात में किसान सो नहीं रहा था, उसको टीयर गैस के गोले बरसाए जा रहे थे। उस वक्त याद आएगा जब आप मार्केट जाओगे और बड़े से शॉपिंग मॉल में जाके अपना क्रेडिट कार्ड चलाओगे और कहोगे can I have five K G rice please, I want basmati rice please, only please. जब आप पांच किलो बासमती राइस अपने क्रेडिट कार्ड से खरीदने एक बड़े से शॉपिंग मॉल में जाओगे, उस वक्त तुम्हें किसान याद आएगा कि किसान सुबह चार बजे खेतों में खेती नहीं कर रहा था, उस दिन वो पुलिस वालों के डंडे खा रहा था। उस दिन कदर होगी आपको किसान कितनी मेहनत करता है। कहते हैं जब कोई चीज चली जाती है ना या मिलती नहीं है ना, तब उसकी कदर बढ़ जाती है।
That's when the value of someone or something goes up, when it is withdrawn, when it is taken away. ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੀ ਬੋਲਣੀ ਆਂਦੀ ਹੈ ਭਗਤੋ ਮੈਨੂੰ, ਤੇ ਗ੍ਰਾਮਰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੀ ਜੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕਾਪੀ ਪੇਸਟ ਕਰਕੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਦੇ ਉਹ ਟਾਈਪ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਉਹ, ਉਹ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਨਾ ਮਲੇਰੀਆ ਸਾਹਿਬ ਆਈਟੀ ਸੈੱਲ ਵਾਲੇ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਇਹਨੂੰ, ਇਹਨੂੰ ਨਾ 5 ਫੁੱਟ 6 ਇੰਚ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਾਲੀ ਵੀ ਬੋਲਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਲੀ ਵੀ ਬੋਲਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। अबे तेल लेने को जा बे नीरज, कह रहा ओ, ओवर एक्टिंग बंद कर। तेरे बाप से पूछ के चैनल नहीं शुरू किया मैंने ना, तेरे बाप से पूछ के ये वीडियो बना रहा हूं मैं। ओवर एक्टिंग अपने बाप के पिछवाड़े में जाके भोंपू बजाया कर, इधर आके बकबक करने की जरूरत नहीं है, समझा? ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਭਾਜੀ, ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਹਰ ਕਿਸਾਨ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੋਵੇ और चाहे वो किसान हरियाणा का होए और चाहे वो किसान उत्तराखंड का होए, राजस्थान का होए, उत्तर प्रदेश का होए, सिक्किम का होए, मेघालय का होए, त्रिपुरा का होए, मध्य प्रदेश का होए, तमिलनाडु का होए, केरल का क्यों ना हो, हम हर किसान के साथ खड़े हैं। एक किसी ने तर्क पेश किया, कहते हैं जी उन्नीस सौ सैंतालीस में आईएएस ऑफिसर की कितनी तनख्वाह थी और अब कितनी है दो हज़ार बीस में, उसकी तनख्वाह में कितनी इंक्रीमेंट हुई है वो चेक कर लेना, और किसान की आमदनी में कितनी इंक्रीमेंट और वृद्धि हुई है वो चेक कर लेना, और फिर जाके पूछना Dhayee kilo ka haath मिला मित्रों, मिला किसी को Dhayee kilo ka haath या सिर्फ वादे ही मिले? छह साल के वादे। क्या करोगे भक्तों तुम? धमकियां दे दोगे, मार, जान से मार डालने की धमकियां दे दोगे तुम मुझे सच बोलने के लिए? जान ले लोगे मेरी? ये वीडियोस तो छोड़ जाऊंगा यहीं पर, याद रहेंगे, याद रहेंगे ये राजीव कुमार पोद्दार को भी, याद रहेंगे ये वीडियोस साहिल सांगवान को भी, याद रहेंगे ये वीडियोस नियाज आबू को भी, याद रहेंगे ये वीडियोस विनोद साहू को भी, कि तुम्हारी ये मित्रों ये नहीं चलेगी। अब किसान की बात सुननी होगी, किसान की बात समझनी होगी, किसान का दुख समझना होगा, किसान की नब्ज के ऊपर हाथ रखना होगा, किसान को डंडे से नहीं गले लग के उसकी प्रॉब्लम समझनी होगी। खट्टर साहब आपको मुख्यमंत्री हैं आप एक राज्य के, और आप ही ने वाटर कैनन्स बरसा डाली हमारे देश के किसानों पर, और फिर आपने कहा ये हरियाणा के किसान नहीं है। फिर किसानों ने अपने आधार कार्ड दिखा दिया आपको शीशा दिखाने के लिए।
video share कर देना और किसान का साथ जरूर देना। आज भी आया हूं, कल भी आया था किसानों का मुद्दा लेकर, कल भी आऊंगा। मंत्री जी तो अभी तीन दिसंबर की घड़ी देख रहे होंगे ना, तीन दिसंबर को सुबह ग्यारह बजे मीटिंग है, तब तक तो मैं सिर्फ मीडिया के सामने जाके वो वो दे दूंगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस दे दूंगा, हमने किसानों को इनवाइट किया है। तो मंत्री जी तीन दिसंबर को आज रात क्यों नहीं ला सकते आप? क्यों? क्योंकि आप ट्रैक्टर ट्रॉली में कंबल लेके सो नहीं रहे, क्योंकि आपको सड़क के किनारे अपना चूल्हा नहीं जलाना पड़ रहा मंत्री जी। Where is the urgency to support the farmer? Where is the urgency to listen to the farmer? Where is the urgency to understand what is going on? Why is the farmer upset? मैं वही पांच फुट छह इंच रॉबिनहुड AaM Press वाला, अपने सीने पे, अपने कांधे पे मिडिल क्लास की तकलीफें लेकर चला था जब मैंने एक दिन ये चैनल शुरू किया था साढ़े चार साल पहले। पिछले दो साल से कैंसर से पीड़ित हूं, लेकिन मिडिल क्लास के लिए आवाज उठानी ना बंद करी है ना बंद करूंगा। और अंधभक्तों को अगर इससे तकलीफ होती है तो ये भी बोलूंगा, आ जाओ, आजा ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਤੇ ਵੱਜ ਜਾ। ਸਮਾਈਲ ਕਰਨਾ ਵੀ ਤਾਂ ਆਂਦਾ ਸਾਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਆ ਮੈਂ ਵੀ, ਉਸੇ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਖਾਣਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਵੱਡਾ ਹੋਇਆ। Love to you also Ninder Guraya, ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਲਵ ਪਾਜੀ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਪਿਆਰ ਜੀ ਸਭ ਨੂੰ। ਠੋਕੋ ਸ਼ੇਅਰ video ਨੂੰ, ਠੋਕੋ ਸ਼ੇਅਰ। रमन जी कहते हैं यही एग्रेशन होना चाहिए हर हिंदुस्तानी में। मेरे को तो ये एग्रेशन जी गाली गलोच वालों में नजर आता है, दो दो पैसों के वो गोबर भक्तों में नजर आता है, जो नाली की गैस के पकौड़े उसी कढ़ाई में बिना तेल बदले छह साल से पके जा रहे हैं, पके जा रहे हैं, उनको लगता है वो अग्रेशन है। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਹਾਸਾ ਆਂਦਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਤੇ। भारत में ही नहीं, ऑस्ट्रेलिया में भी जाना चाहिए ये हर भारतीय के पास video, कनाडा में भी जाना चाहिए, न्यूजीलैंड में भी जाना चाहिए, ब्रैम्पटन में भी जाना चाहिए, ओंटारियो में भी जाना चाहिए, बर्मिंघम में भी जाना चाहिए, साउथ अफ्रीका में भी जाना चाहिए, अमेरिका के न्यूयॉर्क में भी जाना चाहिए ऐसा video. और ये आप मेरे लिए नहीं शेयर कर रहे, ये आप भारत के किसान के लिए शेयर कर रहे हो video.
हाँ दीपक जंगड़ा भाजी, कैंसर से पीड़ित हूं, दिल से नहीं। बिल्कुल सही कहा आपने। ਬਾਜ ਸਿੰਘ ਭਾਜੀ, ਖੜੇ ਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਕੇ ਸਾਥ ਵੀ ਖੜੇ हैं जी हम। ਫਿਰ ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਡੀ ਸੀਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੱਦੀ, ਗੱਡੀ, ਗੱਦੀ ਸੀਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਸੀਟ ਦੇ ਥੱਲੇ। फिर कहते हैं जी नेहरू जी की गलती थी। अरे कुछ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखो भाई। रह गए पीछे नेहरू जी। ਚੱਕ ਦਿਓ, ਚੱਕ ਦਿਓ ਜੱਸ ਜੱਸੀ ਭਾਜੀ, ਠੋਕ ਦਿਓ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀਡੀਓ ਦਾ। ਲੱਗਣ ਦਿਓ ਪਤਾ ਹੈਰੀ ਸੰਧੂ ਭਾਜੀ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਤਕਲੀਫ ਤੋਂ ਰੋਬਿਨ ਹੁੱਡ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਹੈ, AaM Press ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ AaM Press ਤੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੋਕ ਦਿਓ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਕਾਰ, ਜੈ ਹਿੰਦ ਐਂਡ ਜੈ ਕਿਸਾਨ, ਜੈ ਕਿਸਾਨ, ਜੈ ਕਿਸਾਨ।